ठीक है तो जो एलेकसेंडर फ्लेमिंग थे उन्होंने क्या करी उन्होंने सबसे पहले डिस्कवर करी पैनिसलिन ठीक है एलेकसेंडर फ्लेमिंग ने पैनिसलिन को डिस्कवर कैसे किया तो देखो ये कर रहे थे वाइल वरकिंग ओन स्टैफाइलोको की बैक्टीरिया जो पर यह जो पता चला कि क्वहिए कोई फंगस जो कि गलती से नकी प्लेट में ग्रोव हो गया ठीक है और इस fungus यह जो fungus था, यह fungus क्या कर रहा था, कुछ ऐसे chemicals बना रहा था, जिसके वएसे यह bacteria मर रहा था, ठीक, यह तो है fungus, ठीक है, तो Alexander Flaming ने discover किया हुई कोई fungus है, जो कि कुछ ऐसे chemicals बना रहा है, जिससे staphylococcus bacteria मारा जा रहा है, ठीक है, इस fungus का नाम था, penicillium notatum, नाम था इ ठीक है, तो इन्होंने इस chemical को नाम दे दिया, penicillin, क्या नाम दे दिया, penicillin, और यही penicillin, the first antibiotic थी, ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, while working on staphylococcus bacteria, he observed certain green mold around which bacteria can't grow, ठीक है, और वो green mold कौन सा था, penicillium notatum, आपको यह चाहिए याद रखने हैं कि penicillium notatum, वो green mold का नाम है, ठीक है, जिससे penicillin, penicillin हमें मिली थी, ठीक है, पर भई, Alexander Flaming ने discover तो कर ली penicillin, लेकिन यह इसका use नहीं कर पाए, use क्यों नहीं कर पाए, क्योंकि penicillin को isolate नहीं कर पाए, purify करके, isolate करके, use नहीं कर पाए, ठीक है, तो वो काम किया, कुछ और scientist ने, Ernst Chain, Howard Flory और Edward Abraham, ठीक और इसके बाद क्या किया, इसको used किया, और इतना use किया कि यह penicillin used करी गई, एक heavy amount ने, World War II, World War II में एक pain killer के तोर पे, यह penicillin बहुत ही जादा use करी गई, तो यह question बहुत बार आता है, कि World War II में कॉंसे एंटिवाइटिक यूस करी गई, तो वो थी penicillin